Hello students and welcome to your channel. आज मैं आपको chapter number one class eighth How The Camel Got His Hump, ये आपकी जो सप्लीमेंट्री रीडर है इट सो हैपन के नाम से जो एक्स्ट्रा बुक है जो, उसके Question-Answers के बारे में मैं आपको बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, what task do you think were assigned to the dog and the ox. तो आपके हिसाब से कुत्ते को और ऑक्स को क्या-क्या काम दिए गए थे? The dog was assigned the task of fetching and carrying. तो जो डॉग था, जो कुत्ता था, उसको फेच करने का और कैरी करने का टास्क दिया गया था। फेचिंग मैंने आपको बताया था क्या होता है, बॉल फेंकते हैं, कुत्ता जाके भाग के लेके आता है, वो चीज़। कैरिंग मतलब वही उठाना, ठीक है, उठाने का काम। The ox was made to plough the field, और जो ऑक्स था उसे फील्ड में प्लो करने का काम दिया गया था। प्लो बोले तो प्लो मतलब जो खेती, जो हल, हल चलाते हैं ना, खेत में हल चलाते हैं, वो उसका काम। क्वेश्चन नंबर टू है इसमें, why did the camel live in the middle of the desert? Why did the camel live in the middle of the desert? तो जो कैमल था वो रेगिस्तान के बीच में क्यों रहता था? आंसर है इसका, camel lived in the middle of the desert, camel lived in the middle of the desert because it did not want to work, because it did not want to work. तो वो कैमल जो है वो रेगिस्तान के बीच में इसलिए रहता था क्योंकि वो काम नहीं करना चाहता था। क्वेश्चन नंबर थ्री है, what made the dog, the horse and the ox very angry. तो जो कुत्ते को, घोड़े को और ऑक्स को किस चीज़ से बहुत गुस्सा आया? आंसर है, the dog, the horse and the ox were angry because man their master told them to work double time to make up for camel's idleness. तो कुत्ते को, डॉग को और हॉर्स को इस बात को लेके गुस्सा आया कि उनका जो मास्टर था, उनका जो मालिक था आदमी, उसने उन्हें कहा था कि अब तुम्हें डबल काम करना पड़ेगा, डबल टाइम में काम करना पड़ेगा, क्योंकि कैमल जो है बिना कुछ किए निठल्ला बैठा रहता है। ठीक है बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर फोर है, how did the jinn know the horse was complaining against the camel? How did the jinn know the horse was complaining against the camel? तो जिन को कैसे पता लगा कि हॉर्स ने, हॉर्स जो है वो कैमल की ही कंप्लेन कर रहा था?
The jinn was the master of deserts. तो जो जिन है वो पूरे रेगिस्तान का मास्टर था, मालिक था। So he was able to know easily who the animal with long neck and long legs were was sorry. तो इसमें बोलते हैं कि वो क्योंकि वो सारे रेगिस्तान का मालिक था तो उसे पता था कि वो जानवर कौन सा है जिसकी लंबी नाक, सॉरी लंबी गर्दन, लॉन्ग नेक मतलब लंबी गर्दन और लॉन्ग लेग्स, तो लंबी टांग वाला कौन था वो। How the camel got his hump comprehension check. तो उसमें कंप्रीहेंशन है ना, उसका आंसर है ये। क्वेश्चन नंबर वन है, the camel was looking at his own reflection in the pool. तो कैमल जो है अपनी खुद की रिफ्लेक्शन देख रहा था उस पूल में, मतलब अपनी खुद की परछाई। What does it suggest about the camel? तो ये कैमल के बारे में क्या बताता है? This statement suggest that the camel loved its own image in the pool. This statement suggest that camel loved its own image in the pool. तो ये स्टेटमेंट बताती है कि जो कैमल है उसको खुद की इमेज बहुत अच्छी लगती थी पूल में, पानी में खुद की इमेज देख के वो बहुत खुश था। Perhaps he consider himself handsome looking, और वो अपने आप को बहुत ही हैंडसम समझता था। The camel said hump repeatedly. How did it, how did it affect him? तो कैमल जो है हम्प हम्प जो बार बार बोलता था उससे उसको क्या अफेक्ट हुआ? The word hump annoyed the jinn. तो जो वर्ड हम्प है वो जिन को बहुत अनॉय करता था, बहुत परेशान किया उसने। हम्प हम्प करता था ना, तो उससे बहुत परेशानी होती थी जिन को, जिनी को। He turned hump into the hump on the camel's back. तो जो हम्प हम्प करता था ना, उसको उसने कैमल की बैक पे जो हम्प होता है उसमें कन्वर्ट कर दिया। क्वेश्चन नंबर थ्री अब हम देखेंगे ये वाला। What according to the jinn was the use of the hump? तो आंसर क्या है अकॉर्डिंग जो जिन के हिसाब से, तो हम्प का काम क्या था? The camel's hump contained food material. तो जो कैमल का हम्प है वो फूड मटेरियल की तरह था, उसमें फूड मटेरियल थे, फूड मटेरियल उसके अंदर थे। It help the desert animals to go without any food for three days. तो इससे क्या होता था, जो डेजर्ट एनिमल था, जो रेगिस्तान का वो एनिमल था, वो तीन दिन तक बिना खाने के रह सकता था। क्वेश्चन नंबर फोर है, he has never yet learned to behave. In the light of this what is the writer's opinion about the camel?
He has never yet learn to behave तो उसने अभी तक ठीक से बिहेव करना नहीं सीखा। इस संदर्भ में जो राइटर है, उसका क्या मानना है कैमल के लिए? तो राइटर कहता है the writer is of the opinion that the camel has not changed its nature and habits to this day तो वो बोलता है कि कैमल ने जो है आज तक अपना नेचर और अपना बिहेवियर नहीं चेंज किया है। ठीक है बच्चों? नेक्स्ट है discuss the following topics in the group तो ये जो फॉलोइंग टॉपिक्स हैं, इसको आप ग्रुप में डिस्कस करो। क्वेश्चन नंबर वन है can this story be factually true क्या ये स्टोरी सच में, अगर आप इसको सोच के देखें तो क्या ये सच है? तो आंसर है no the story is not factually true it is just an imaginary one तो असलियत में ये कहानी सच नहीं है, ये केवल एक सोची हुई कहानी है। क्वेश्चन नंबर टू है what according to you is the story about अच्छा आप ये बताइए कि ये कहानी किस बारे में है इन नीचे के चार ऑप्शन के हिसाब से। तो पहला है how the world began संसार की शुरुआत कैसे हुई? कंसीडर the following मतलब इन इन चारों में से कंसीडर करके बताइए। तो दूसरा है why everyone should do his her share of work seriously तो अपने अपने हिस्से का काम सबको सीरियसली करना चाहिए। क्या इस कहानी का मतलब ये है? या फिर तीसरा है how animals are important to humans या फिर एनिमल जो एनिमल है, पशु हैं, वो मनुष्य के लिए कितने हेल्पफुल हैं। या फिर चौथा जो है how the camel got his hump हाँ तो आंसर है how the camel got his hump तो इस पाठ में ये पढ़ाया गया है कि कैमल को हम्प कैसे आया। क्वेश्चन नंबर थ्री है आगे what did you do over the weekend आपने इस वीकेंड पे क्या किया? वीकेंड मतलब सैटरडे संडे जबकि छुट्टी होती है ज़्यादातर देशों में। वर you generally active और आइडल आप एक्टिव थे या एकदम आलसी की तरह घर पे ही लेटे हुए थे? Please check your back before starting to discuss और आंसर द क्वेश्चन तो एक बार आप चेक करो और इस आंसर का क्वेश्चन का आंसर दो। तो आंसर इसका हो सकता है on weekend I got up late and relax तो देखिए, अब आजकल आपकी छुट्टी चल रही है तो आप ज़्यादातर आप में से जो बच्चे हैं वो लेट तक सोते हैं। तो ये बोलता है on weekend I got up late and relax तो भी वीकेंड पे मैं लेट उठा और रिलैक्स किया मैंने। Late evening I watched my favourite TV serial तो मैंने शाम को देर रात, देर शाम तक मैंने अपना फेवरेट टीवी सीरियल देखा। I played cricket in the afternoon मैंने दोपहर में क्रिकेट खेला। I have checked my back and there is no hump <laughs> तो आप बोले, ये बोलते हैं कि मैंने, आप जैसे आप बोल रहे हैं इसमें कि मैंने अपनी कमर चेक की, उस पर कोई हम्प नहीं निकला है। मतलब जैसे आइडल आप बिना किसी काम के लेटे हुए थे, तो ये एक सार्केज्म की तरीके से पूछा गया एक सवाल है। सार्केज्म होता है, मैं आपको, आप डिक्शनरी में सर्च कीजिएगा सार्केज्म क्या होता है। वैसे मैं बता देता हूँ, सार्केज्म सार्केस्टिकली अगर किसी को बोलते हैं ना तो वो मजाक भी होता है और उसको टोंट भी मारना होता है, लेकिन वो दोनों चीज़ें एक साथ की जाती हैं, उसे सार्केज्म कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, they there are broadly two categories of workers, those who prefer to do today what they can do tomorrow. मतलब यहाँ पे दो कैटेगरी ऑफ वर्कर होते हैं, एक तो वो होते हैं जो आज के काम को आज ही करना चाहते हैं, जो कल भी वो करना, those who prefer to do today what they can do tomorrow. तो कुछ ऐसे होते हैं जो काम वो कल कर सकते हैं उसे वो आज ही करने की कोशिश करते हैं। And those who prefer to do tomorrow what they can do today. और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आज के काम को कल पर टालते हैं। तो वेयर do you belong, आप किस प्रकार के व्यक्तियों में आते हैं? तो आंसर इसका आप दे सकते हैं, I personally believe in doing my work promptly and well in time. तो मतलब मैं व्यक्तिगत तौर पे ये सोचता हूँ कि मैं अपने काम को अच्छे से करूँ और सही समय पे करूँ। तो क्या आप ऐसा सोचते हैं? वेरी गुड अगर आप ऐसा सोचते हैं तो। Short answer type question. Question number one, why did early man domesticate a few animals? तो पहले जो अर्ली मैंस थे, जो शुरुआत जब आदमियों की हमारे जो बताया जाता है किताबों में, तो जब आदमी जब स्टार्टिंग में आया था तो उसने एनिमल्स को पालतू रखना क्यों शुरू किया? Early man domesticated animals of different purpose for different purpose. तो अर्ली मैन जो था उसने पशुओं को पालना शुरू किया अलग अलग काम की वजह से। They use them to carry heavy loads. तो ये भारी भारी सामान उठा के ले जाने के लिए, ड्रॉ कार्ट्स मतलब बैलगाड़ी में जोतने लगाने के लिए, एंड प्लो द फील्ड और खेती करने के लिए। प्लो द फील्ड मतलब हल चलाने के लिए। Question number two, which animal in your opinion is man's best friend and most useful to? तो आपके हिसाब से सबसे ज़्यादा वफादार कौन सा एनिमल होता है और यूज़फुल भी? तो the dog is man's best friend. जो कुत्ता होता है वो आदमी का बेस्ट फ्रेंड होता है। It provides security and even draws the sledge on ice. तो क्या होता है कि वो सिक्योरिटी आदमी को सिक्योरिटी सुरक्षा प्रदान करता है ठीक है। It is known for its faithfulness, तो ये अपनी वफादारी के लिए भी जाना जाता है। The horse and elephant have also been very friendly to man, तो घोड़ा और हाथी भी आदमी को बहुत ही फ्रेंडली हैं, बहुत ही दोस्ती हो जाती है आदमी की उनसे, क्योंकि आपने देखा होगा ज़्यादातर लोग हाथी और घोड़े रखते हैं ना, उस तरीके से बताया। Do you think camel renders no service to man, क्या आप सोचते हैं कि भी कैमल आदमी का कोई काम नहीं करता? The camel is rightly called the ship of desert, तो कैमल को जो रेगिस्तान का जहाज़ कहते हैं ना, रेगिस्तान का जहाज़, जहाज़ कौन है, तो रेगिस्तान का जहाज़ कैमल होता है, तो उसको सही कहा जाता है। It renders a variety of service to man, तो ये आदमी के लिए काफ़ी सारे काम करता है। It is the chief means of transport across the desert, और ये चीफ मीन है ट्रांसपोर्ट का डेजर्ट में। It ploughs the fields and give milk and meat to its master, तो ये खेती भी करता है, दूध भी देता है और मीट का सोर्स भी होता है अपने मास्टर के लिए। Do you think hump on the camel back has no use, तो आपको क्या लगता है, आपको लगता है कि कैमल की जो बैक पे जो हम्प है उसका कोई यूज़ नहीं है? The hump on a camel's back is an obstruction in riding, तो जो कैमल की बैक के ऊपर जो हम्प है वो एक, एक ऑब्स्ट्रक्शन की तरह है, एक रुकावट की तरह है राइडिंग में। But it is very useful, पर ये बहुत यूज़फुल है। It consist of fat which acts as food for the camel, तो वो क्या, वो क्या है, उसमें फैट होता है जो कि कैमल को खाने की तरह इस्तेमाल होता है। A camel can get its food from the hump for several days, तो एक जो ऊँट है वो काफ़ी दिनों तक कैमल से, सॉरी हम्प से फूड ले सकता है। Who was Jinn Djinn, how did he set up the camel ride, तो जीनी कौन था और उसने कैमल को सही कैसे किया? Jinn was in charge of all desert, तो जीनी जो था वो सारी डेजर्ट का, रेगिस्तान का इंचार्ज था। So the horse, ox and dog complained to him about the camel's laziness, तो फिर हॉर्स, ऑक्स और डॉग ने कंप्लेंट किया था जीनी को, अ, कैमल की लेजीनेस के बारे में, भाई वो काम नहीं करता करके। The jinn scolded the camel, तो जीनी ने कैमल को गुस्सा किया। Gave a hump on its back, और उसकी कमर पे एक हम्प बना दिया। And order it to serve man as did other animals, और उसे आदेश दिया कि तुम भी बाकी एनिमल्स की तरह आदमी की सहायता करोगे। तो अब आएँगे बच्चे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पे।
Question number one, what made the three very angry? तो तीनों को किस चीज़ से बहुत ज़्यादा गुस्सा हुआ? वो किस चीज़ से बहुत ज़्यादा गुस्से हुए तीनों? आंसर है इसका द थ्री, मतलब वो तीनों, the dog, the horse and the ox were hard working animals. ये तीनों जो है बहुत ही मेहनती जानवर थे। They did different works for man, ये अलग अलग काम करते थे आदमी के लिए। तो ये जैसे कि डॉग जो है फेच करता था और कैरी भी करता था लोड को। The horse drew cart, horse जो है वो कार्ट को खींचता था और जो ओक्स जो है वो फील्ड को प्लो करता था। These three were fed up with the camel because he didn't do any work. तो ये तीनों जो हैं उससे कैमल से परेशान थे क्योंकि वो कुछ काम नहीं करता था। So one day they complain to man about the camel's laziness. तो एक दिन क्या हुआ, एक दिन उन्होंने आदमी से कैमल की लेजीनेस के बारे में कंप्लेंट की। At this the man became angry, और इस पे जो है वो आदमी बहुत गुस्सा हो गया। He told the three to leave the camel alone and work double time to compensate his cam his work. और इन्हें क्या किया, फिर इसने उन तीनों को बोल दिया कि तुम जाओ यहाँ से। तीनों को बोल दिया कि तुम यहाँ से जाओ और कैमल को अकेला छोड़ दो और उसकी जगह तुम डबल काम करोगे अब, क्योंकि वो काम नहीं करता इसलिए अब आप तीनों का ज़्यादा काम करेंगे। वो कौन? Camel. That made the three very angry. इससे क्या हुआ, तीनों को बहुत गुस्सा आया। They held a panchayat but it proved in vain. तो क्या हुआ, उन्होंने पंचायत लगाई थी पर उसका कोई कोई फल नहीं निकला, कोई निष्कर्ष नहीं निकला। The camel came chewing and the camel came chewing and laughed at them. तो वो जुगाली करता आया था और उनके ऊपर हंस के चला गया था। आपको याद होगा जैसे मैंने चैप्टर में बताया था आपको। तो क्वेश्चन नंबर टू है इसका, how did the camel get a hump? तो कैमल को हम्प कैसे आया? आंसर है इसका, in the beginning the camel was a lazy animal. तो शुरुआत में जो कैमल है वो एक आलसी जानवर था। He did not want to work and lived in middle of desert away from other working animals. तो वो काम नहीं करना चाहता था और डेजर्ट में रहना चाहता था दूसरे एनिमल से दूर, ताकि उसे काम ना करना पड़े। But the animal never forgot him and his nature. पर जो जानवर थे वो उसके बारे में ना भूल पाए और ना ही उसकी चरित्र के, व्यक्तित्व के बारे में।
They wanted him to work like them वो चाहते थे कि ये भी जो है हमारी तरह काम करे। They complained against him to the jinn तो उसने उनके खिलाफ कंप्लेंट की। Who was in charge of all desert जो कि हर एक डेजर्ट का इंचार्ज था। The jinn decided to punish such an idle animal तो जिन ने फिर डिसाइड किया कि मैं इस निठल्ले जानवर को पनिश करता हूँ। He told the camel to work like other animals but camel should no showed no willingness to work. तो उसने बोला कैमल को कि तुम बाकी जानवरों की तरह काम करो but camel showed no willingness to work पर कैमल ने बिल्कुल भी ऐसा नहीं दिखाया कि वो काम करना चाहता है। This made the jinn angry और इससे क्या होता है? जिन जो है बहुत गुस्सा हो जाता है। He put a curse on the camel और वो एक श्राप दे देता है कैमल को put a curse on the camel soon the camel back puffed up into a big hump तो जो कैमल की जो बैक है वो फूल के एक बड़े हम्प में बदल जाती है। This is how the camel got a hump और इस तरीके से कैमल को हम्प मिली। तो ठीक है बच्चों, ये थे आपके सप्लीमेंट्री रीडर के lesson how the camel got his hump के question answer. It so happen है आपकी बुक का नाम, चैप्टर नंबर वन। तो बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा बच्चों।